Delight IAS में मैं कीवी सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के इस वीडियो में हम अपने NCERT summary कोर्स में क्लास एट्थ के अध्याय दो, व्यापार से साम्राज्य तक कंपनी की सत्ता स्थापित होती है के बारे में पढ़ेंगे। चलिए बढ़ते हैं आज के प्रश्न की तरफ। आज का प्रश्न है, सर्वोच्चता की नीति किसने शुरू की थी? Lord Dalhousie, Lord Wellesley, Lord Ripon या लॉर्ड हेस्टिंग्स ने? इसका उत्तर मैं आपको वीडियो खत्म होने पर बताऊंगी। आइए बढ़ते हैं आज के चैप्टर की तरफ। हमने अभी तक देखा कि मुगल साम्राज्य एक बहुत बड़ी सत्ता के रूप में भारत में उभरा था, लेकिन हम ये देखते हैं कि औरंगजेब जो वहाँ का आखिरी शक्तिशाली बादशाह था उस समय का, उसकी मृत्यु के बाद 1707 में भारत का मुगल साम्राज्य टूटने लगा था। वह छोटे-छोटे टुकड़ों में में बंटने लगा था। उसकी मृत्यु के बाद बहुत सारे मुगल सूबेदार और बड़े-बड़े जमींदार अपनी ताकत दिखाने लगे थे और उन्होंने क्षेत्रीय रियासतें कायम कर ली थीं, और जिससे कि दिल्ली जो था, दिल्ली एक केंद्र के रूप में कमज़ोर पड़ने लगा था। फिर हम देखते हैं कि 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, अर्थात आधी 18वीं शताब्दी के बाद अंग्रेज़ों के रूप में एक नई ताकत उभरने लगी थी। अंग्रेज़ यहाँ पर एक व्यापारिक कंपनी के रूप में आए थे। फिर उन्होंने भारत की राजनीतिक स्थिति में इतनी परेशानी देखने के बाद वे भारत में अपने राजनीतिक इंटरेस्ट भी लेने लगे थे। हम देखते हैं पूर्व में ईस्ट कंपनी का आगमन के बारे में। सन 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ प्रथम से चार्टर अर्थात इजाज़तनामा हासिल किया था। इससे कंपनी को पूरब से व्यापार करने के लिए एकाधिकार मिल गया था। ईस्ट इंडिया कंपनी में इसके अलावा इंग्लैंड से कोई और भी कंपनी भारत में व्यापार नहीं कर सकती थी। इसके साथ इसके इलाके से उन्होंने पूर्व में कई इलाकों में को अपने से सामान सस्ते दामों पर खींचा और यूरोप में ऊंचे दामों पर बेचा था, जिससे उन्होंने बहुत सारा धन कमाया था। कंपनी की दूसरा कोई भी प्रतिस्पर्धा नहीं थी, कोई भी उनको किसी भी प्रकार का भय नहीं था कि कोई और कंपनी आएगी और उनसे ज़्यादा मुनाफा कमाएगी। लेकिन हम देखते हैं कि इन ये जो दस्तावेज थे, इससे दूसरी यूरोपीय कंपनियों को पूरब के बाज़ार में आने से रोका नहीं जा सकता था। कई प्रकार की और कंपनियों जैसे कि पुर्तगाल, डच या फ्रांसीसी कंपनियां भी भारत में आई थीं। हम देखते हैं भारत की खोज की तरफ। भारत की खोज कैसे हुई थी? पुर्तगाल के खोजी यात्रा खोजी यात्री वास्को डी गामा ने 1498 में पहली बार भारत की खोज की थी। इन्होंने जब ये समुद्री मार्ग का भारत का पता किया था, यह सत्रहवीं शताब्दी की शुरुआत में डच भी हिंद की तरफ भारत व्यापार की संभावनाओं के लिए आने लगे थे। हमने यह देखा कि सारी कंपनियां एक ही जैसा सामान खरीदती थीं और यूरोप में इनके सामान की बहुत ज़्यादा कीमत भी थी।
इसके अलावा यहाँ के सूती कपड़े, रेशम, काली मिर्च, लौंग, इलायची, दालचीनी की यूरोपीय बाज़ार में बहुत ज़्यादा मांग थी। हमने ये देखा कि इन चीज़ों के साथ बाज़ारों में बढ़ने वाली कीमतें कीमतें बढ़ने लगी थी और उससे मुनाफा भी मिलने लगा था। इसके साथ साथ हम ये देखते हैं कि सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में इन दोनों दो कंपनियों के बीच में व्यापारिक प्रतिस्पर्धा के साथ साथ लड़ाइयाँ भी देखी जाने लगी, युद्ध भी देखने जाने लगे थे और यहाँ से लड़ाइयों की शुरुआत हुई थी। यहाँ पर हमने देखा कि कई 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 कंपनी दूसरी कंपनी के जहाज़ डुबो देती थी या कई प्रकार के कई प्रकार के अनेक प्रकार की रुकावटें खड़ी करती थी और किलेबंदी करती थी अपने व्यापार में मुनाफा कमा कमाने की कोशिश में यहाँ यहाँ के जो स्थानीय शासक थे, मतलब जिस जगह पे ये अपना व्यापार करते थे वहाँ के जो स्थानीय शासक थे उनसे भी इनके बीच में मनमुटाव होने लगा था। ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने बंगाल में अपने व्यापार की शुरुआत की थी। पहली ईस्ट इंग्लिश फैक्ट्री 1651 में हुगली के किनारे लगी थी। उस कंपनी के द्वारा ही व्यापार शुरू चलता था। इस व्यापारियों को उस ज़माने में फैक्टर कहा जाता था। यह कंपनी का वेयर हाउस था जहाँ पे निर्यात होने वाली चीज़ों को जमा किया जाता था। इसके साथ साथ हम ये देखते हैं कि यहाँ पे 1696 के तक कंपनी ने इस आबादी के चारों तरफ किला किला बनाने का भी प्रक्रिया शुरू कर दी थी। और दो साल बाद उन्होंने कम वहाँ के जो मुग़ल ऑफिसर थे उस समय के, उनको रिश्वत देके तीन गाँवों की ज़मीन खरीद ली, जिसमें से एक गांव कालीकता था जो बाद में कलकत्ता बना, जिसे आज हम कोलकाता कहते हैं। उसके बाद कंपनी ने मुग़ल सम्राट औरंगज़ेब से इसको भी इसके लिए तैयार किया और वह कि वह कंपनी को बिना कोई शुल्क चुकाए व्यापार का फरमान जारी कर दे। फरमान एक तरीके का एक तरीके का शाही आदेश होता था। अब कंपनी को ज़्यादा रियायतें मिल गई, जिससे वह अधिक जिसके जिससे उनके अधिकार भी बढ़ गए और वह व्यापार में अनेक प्रकार के छूट मिल गई थी, जिससे उन्हें व्यापार में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ था। फिर हम देखते हैं अठारहवीं शताब्दी की शुरुआत में कंपनी और बंगाल के नवाबों के बीच में टकराव बढ़ने लगा था। औरंगज़ेब की मृत्यु के बाद बंगाल के नवाब अपनी ताकत दिखाने लगे थे और बंगाल एक क्षेत्रीय शक्ति के रूप में उभरा था। मुर्शिद अली मुर्शिद खान के बाद अलीवर्दी खान और उसके बाद सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने थे। ये सभी बहुत शक्तिशाली शासक थे। इन्होंने कंपनी को रियायतें देने से मना कर दिया। वह व्यापार के अधिकार के बदले जो नजराने की मांग थी उसके लिए उन्होंने मना कर दिया था। इसके साथ साथ उन्होंने कंपनी पर धोखाधड़ी का आरोप भी लगाया था और यह भी कहा था कि इनकी वजह से बंगाल सरकार का जो राजस्व, जो मतलब वो टैक्स वसूलती है, वह काफ़ी कम पड़ रहा था और कंपनी भी कोई टैक्स देने को तैयार नहीं थी, जिससे बंगाल की सरकार को काफ़ी ज़्यादा आर्थिक नुकसान उठाना पड़ रहा था। फिर हमने ये देखा कि उन्होंने जो वहाँ के जो नवाब थे उन्होंने अफसरों से कई प्रकार की बातचीत करने का भी प्रयास किया, लेकिन उसके बाद भी यह स्थिति नहीं सुधरी और यह टकराव दिन पर दिन गंभीर होते जाए और इस टकरावों के परिणाम स्वरूप हमें प्लासी का युद्ध देखने को मिलता है। सत्रह सौ छप्पन में अलीवर्दी खान की मृत्यु के बाद सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब बने थे। यह कंपनी को सिराजुद्दौला से काफ़ी भय था, क्योंकि सिराजुद्दौला एक मजबूत शासक के रूप में उभरे थे और कंपनी एक कठपुतली नवाब, एक ऐसा शासक चाहती थी जो उसके अकॉर्डिंग, उसके की, उसके अकॉर्डिंग काम करे और उसे व्यापार में किसी भी प्रकार की असुविधा ना करे। लेकिन सिराजुद्दौला ने इस तरीके की कोई भी उनको रियायत नहीं दी थी और कंपनी के सभी कामों में दखल अंदाजी करना शुरू कर दिया था और साथ साथ यह भी हुक्म दिया कि कंपनी उनके राज्य के राजनीतिक मामलों में टांग ना अड़ाए। जब दोनों पक्ष हमने यह देखा कि हटने के लिए तैयार नहीं हुए तो अपने तीस हज़ार सिपाहियों के साथ नवाब ने कासिम बाजार में कासिम बाजार में स्थित इंग्लिश इंग्लिश फैक्ट्री पे हमला बोल दिया। नवाबों की फौजों ने कम कंपनी को बहुत बुरी तरीके से हराया था, गोदामों पर ताला डाल दिया और उनके हथियार हथियार भी छीन लिए थे। जब कलकत्ता को हाथ से निकलता सुनने सुनने के बाद मद्रास में तैनात कंपनी के अफसरों में रॉबर्ट क्लाइव सेना की की मदद के लिए बंगाल की ओर रवाना हो गया। इसको फिर नौसैनिक बेड़े से भी बहुत ज़्यादा मदद मिली। फिर हम ये देखते हैं कि नवाब के साथ ये लंबे समय तक सौदेबाजी चली। आखिरकार सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव ने सिराजुद्दौला के खिलाफ कंपनी का नेतृत्व किया और इसका और यहाँ यहाँ पे नवाब को हार का सामना करना पड़ा। और यहाँ पे नवाब की हार का कारण कोई सैनिक कमी नहीं थी कि उनकी सेना में किसी प्रकार की कमी थी या उनके सैनिकों में कमी थी, नहीं, जबकि उनके पीछे एक बहुत प्रमुख कारण वहाँ के सेनापति मीर जाफ़र की और अनेक विद्रोहियों की यहाँ पे एक तरीके से हमें जमा पूंजी या एक तरीके से उनकी कारगुजारी दिखती है, जिन्होंने जिन्होंने अंग्रेज़ों का साथ दिया और सिराजुद्दौला को हटा, सिराजुद्दौला के खिलाफ जाके अंग्रेज़ों का साथ दिया था। प्लासी की जंग बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है क्योंकि ये भारत में कंपनी की पहली जीत थी। उसके बाद सिराजुद्दौला को मार दिया गया और मीर जाफ़र को शासन के लिए बैठा दिया गया, अर्थात मीर जाफ़र नवाब बना था। कंपनी अभी भी शासन के लिए तैयार नहीं थी, उसका मूल उद्देश्य व्यापार संभालना था। लेकिन धीरे धीरे कंपनी को एहसान हो, एहसास होने लगा कि जो <clears throat> हम सिर्फ आर्थिक व्यवस्था के अनुसार ही अपनी नहीं चल सकते, हमें राजनीति में भी पूरा का पूरा ध्यान देना पड़ेगा। जब मीर जाफ़र, हम ये देखते हैं कि मीर जाफ़र ने भी कंपनी का विरोध किया, उसको हटा के कंपनी ने मीर कासिम को नवाब बनाया। जब मीर कासिम परेशान करने लगा तो सत्रह में बक्सर की लड़ाई हुई। उसे बंगाल से बाहर कर दिया गया और उस मीर जाफ़र को दोबारा नवाब बनाया गया। अब नवाब को हर महीने पाँच लाख रुपए कंपनी को चुकाने पड़ते थे, जिससे कंपनी अपने सैनिकों के खर्चे, व्यापारिक ज़रूरतें और अन्य खर्चों को निपटाती थी। फिर हमने ये देखा कि सत्रह सौ पैंसठ में मीर जाफ़र की मृत्यु के बाद वहाँ की स्थिति और बदल गई और कंपनी के इरादे भी बदल गए थे। अब राज, अब कंपनी पर किसके जो नेता, जो प्रमुख अधिकारी थे रॉबर्ट क्लाइव, उन्होंने खुद को नवाब के रूप में ही देखने लगे थे। हम ये देखते हैं कि कंपनी के पास अब सत्ता और ताकत दोनों ही आ गई थी। सत्रह सौ पैंसठ में मुगल सम्राट ने कंपनी को ही बंगाल प्रांत का दीवान नियुक्त कर दिया। दीवानी मिलने के कारण कंपनी को बंगाल के विशाल राजस्व पे तो नियंत्रण मिल ही गया और उसके साथ साथ वहाँ की राजनीतिक स्थिति में भी उसे बहुत ज़्यादा अपना नियंत्रण मिल गया था। उससे हमने यह देखा कि जो रॉबर्ट क्लाइव, जो एक वहाँ के जनरल थे, उन्होंने बहुत बेहिसाब दौलत जमा कर ली। उन्होंने बहुत ज़्यादा पैसे, उन्होंने इतना भ्रष्टाचार फैलाया था उस समय कि कंपनी की स्थिति, उन, उनकी स्थिति इतनी मजबूत हो गई थी कि उतना पैसा कमाना बहुत ही मुश्किल था। हम देखते हैं कि कंपनी का फैलता शासन बक्सर की लड़ाई के बाद कंपनी ने भारत की रियासतों, भारत की रियासतों में रेजिडेंट नियुक्त किए थे। यह रेजिडेंट जो होते थे, ये कंपनी के राजनीतिक और व्यावसायिक प्रतिनिधि होते थे। इनका काम कंपनी के हितों की रक्षा करना और उन्हें आगे बढ़ाना था। रेजिडेंट के माध्यम से कंपनी भारतीय राज्यों के भीतर के मामलों में दखल देने लगी। अगला राजा कौन होगा, किस पद पे किसको बैठाया जाएगा, कौन सा अफसर किस कंपनी किस जगह काम करेगा, यह सब कंपनी ही तय करती थी। और इसके साथ साथ कंपनी ने सहायक संधि भी थोप दी थी कई रियासतों पे। जो रियासत इस बंदोबस्त को मान लेती थी उसे स्वतंत्र सेना रखने का अधिकार नहीं रहता था, उसे कंपनी की तरफ से सुरक्षा मिलती थी। और जो सहायक सेना के रख रखाव के लिए भी जो पैसा होता था वह कंपनी ही को सरकार, भारतीय शासक ही देती थी। और अगर भारतीय शासक रकम अदा करने में चूक जाते थे तो वहाँ के इलाके को कंपनी अपने कब्जे में ले लेती है। जैसे कि हमने उदाहरण के स्वरूप में देखा है कि जब रिचर्ड वेल्जली गवर्नर जनरल था तो उसने अवध के नवाब को 1801 में अपना आधा इलाका कंपनी को सौंपने के लिए मजबूर किया था, क्योंकि नवाब सहायक सेना के लिए पैसा देने के लिए चूक गया था। इसके आधार पर हमने देखा कि टीपू सुल्तान से भी कई प्रकार के अधिकार छीन लिए गए थे। आइए हम जानते हैं टीपू सुल्तान सैर <clears throat> शेर मैसूर के बारे में। टीपू सुल्तान का शासनकाल 1761 से सत्रह तक रहा है। इनके विख्यात पुत्र हैदर अली और टीपू सुल्तान जैसे शक्तिशाली शासकों के नेतृत्व में मैसूर काफ़ी शक्तिशाली हो गया था। मालाबार तट से होने वाले व्यापार जो था वह मैसूर के नियंत्रण में था और जहाँ से कंपनी को काली मिर्च और इलायची खरीदनी पड़ती थी। सत्रह सौ पचासी में टीपू सुल्तान ने अपनी रियासत में पड़ने पर बंदरगाहों से चंदन की लकड़ी, काली मिर्च और इलायची का निर्यात रोक दिया था, जिससे वहाँ और उन्होंने टीपू सुल्तान ने भारत में रहने वाले फ्रांसीसी व्यापारियों से अपना घनिष्ठ संबंध बनाया था। इसके इन सब कदमों से अंग्रेज आग बबूला हो गए थे। उन्होंने हैदर अली और टीपू सुल्तान को बहुत ही ज़्यादा परेशान करने का फिर प्रयास किया था। वे उन्हें बहुत महत्वाकांक्षी, घमंडी और ख़तरनाक दिखाई देते थे। अंग्रेज़ों को लगता था कि ऐसे राजाओं को नियंत्रण करना बहुत ज़रूरी है, वरना सरकार, वरना हमारी जनता के सामने हमारी इमेज ख़राब हो जाएगी। फिर मैसूर के राजा के साथ अंग्रेज़ों की चार बार चार बार जंग हुई थी। 1767 से 69, 1780, 84, 1790 से 92 और आखिरी जंग हुई थी 1799 में। श्रीरंगपट्टम की आखिरी जंग में कंपनी को सफलता मिली और राजधानी की रक्षा करते हुए टीपू सुल्तान मारे गए थे और मैसूर का राजकाज पुराने वाडियार राजवंश को सौंप दिया गया था और मैसूर पर भी हमने सहायक संधि सौंप दी, इन्होंने थोप दी थी। इसके साथ साथ हम मराठों के साथ भी यही स्थिति देखते हैं। अठारहवीं शताब्दी के आखिर में कंपनी मराठों की ताकत को भी काबू में पाने का प्रयास करने लगी। सेवेंटी सिक्सटी वन में पानीपत की लड़ाई के बाद देश में शासन चलाने का जो सपना था मराठों का, वह टूट गया था और उनका राज्य कई हिस्सों में बट गया था। सिंधिया, होलकर, गायकवाड़ और भोंसले जैसे अलग अलग राजवंश अलग अलग हिस्सों में अपना शासन चलाते थे। फिर हमने ये देखा कि एक के बाद एक कंपनी के मराठों से युद्ध हुए। पहला युद्ध सत्रह सौ बाई सत्रह सौ बयासी में सालबाई की संधि के साथ ख़त्म हुआ था, जिसमें कोई भी पक्ष जीत नहीं पाया था। दूसरा युद्ध 1803 से 5 में हुआ, जो कई मोर्चों पर लड़ा गया था। इसमें यह नतीजा हुआ कि उड़ीसा और यमुना के कई हिस्से अंग्रेज़ों के कब्जे में आ गए थे। 1817 और 1819 के तीसरे युद्ध में मराठों की शक्ति को पूरी तरीके से कुचल दिया गया और पेशवा को पुणे से हटा के कानपुर के पास बिठूर भेज दिया गया और उन्हें पेंशन पे रखा गया। इसके साथ साथ हम ये देखते हैं कि विंध्य के दक्षिण से पूरे भूभाग पे कंपनी का नियंत्रण हो चुका था। फिर हमने देखा कि क्षेत्रीय विस्तार की आक्रामक नीति अपनाई गई है वहाँ की ब्रिटिश कंपनी द्वारा। हमने 19वीं शताब्दी के प्रारंभ से कंपनी क्षेत्रीय विस्तार की आक्रामक नीति अपना रही थी। लॉर्ड हेस्टिंग्स ने अठा, जो कि 1813 से 1823 तक गवर्नर जनरल रहे थे, सर्वोच्चता की नीति शुरू की थी। कंपनी का की दावा था कि उनकी सत्ता सर्वोच्च है, इसलिए वह भारतीय राज्य से ऊपर है। उनके हितों की रक्षा करने के लिए भारतीय रियासतों का अधिग्रहण करना और अधिग्रहण करने के अधिकार को धमकी देना को वो अपना अधिकार मानते थे।
और उनकी यह सोच हमें उनकी नीतियों में भी दिखाई दी गई है। उन्होंने अनेक छोटे राज्यों को, जैसे कि रानी चेन्नम्मा के राज्य को उन्होंने जो कि कित्तूर कर्नाटक में था, उन्हें अपने कब्जे में ले लिया। इसके साथ साथ हम यह देखते हैं कि उन्होंने सिंध के भी राज्य को अपने कब्जे में ले लिया था अठारह में। उसके बाद उन्होंने अफगान में भी अपना अनियंत, अप्रत्यक्ष कंपनी का शासन स्थापित कर ही दिया था। उसके बाद हमने यह देखा कि पंजाब में पंजाब में उनका उनका जो युद्ध था वह राणा रणजीत सिंह के साथ बहुत लंबा चला था। उस राणा रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद ही उनको रियासत में अपना अधिग्रहण करने को मिला था। अठारह में जब राजा रियास, राजा रणजीत सिंह की मृत्यु हो गई, तब उसकी रियासतों के साथ दो लंबी लड़ाइयाँ हुई। उसके बाद अठारह सौ उनचास में अंग्रेज़ों ने कंपनी का अंग्रेज़ों की कंपनी ने पंजाब का भी अधिग्रहण कर लिया था। फिर हम देखते हैं विलय की नीति को। अधिग्रहण की आखिरी लहर 1848 से 1856 के बीच में गवर्नर जनरल बने लॉर्ड डलहौजी की नीति के द्वारा चलाई गई थी। इनकी जो नीति थी उसे विलय की नीति का नाम दिया गया। इसका यह सिद्धांत था कि अगर किसी पुरुष शासक को अपना कोई पुरुष वारिस नहीं है तो उसकी रियासत को हड़प लिया जाएगा, अर्थात वहाँ किसी भी गोद ली गई संतान को राजा बनने का अधिकार नहीं था। इस सिद्धांत के आधार पर उन्होंने सतारा, संबलपुर, उदयपुर, नागपुर और झांसी इन सभी राज्यों को अपने हाथ में ले लिया था। इसके बाद सन आखिरकार अठारह सौ छप्पन में कंपनी ने अवध को भी अपने नियंत्रण में ले लिया। इसमें कंपनी ने एक नया तर्क दिया था, अंग्रेज़ों के अधिकारियों ने एक नया तर्क दिया। उनका मानना था कि अवध की जनता को वह नवाब के कुशासन से आज़ाद करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने वहाँ पे आ, आ, इसलिए उन्होंने वहाँ पर अवध के शासन नवाब को गद्दी से हटाया। इसे देख के लोगों का गुस्सा भड़क गया था और अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के जो भी ये सब जितनी भी चीज़ें थी वह उसके एक तरीके से उत्प्रेरक बने थे। फिर हम देखते हैं कि नए शासन की स्थापना हुई। गवर्नर जनरल वॉरेन हेस्टिंग्स ने बहुत महत्वपूर्ण कार्य किए थे जिससे कंपनी की ताकत को फैलने में अनुमति मिली थी। जैसे कि उन्होंने उस समय की उस समय कई प्रकार के सारे प्रकार के प्रमुख जो वहाँ के हमारे जो क्षेत्रीय राज थे उन्होंने उस पर अपनी सत्ता स्थापित कर ली है। ब्रिटिश काल के जो इलाके थे उनको जो प्रशासनिक इलाकों को प्रेसिडेंसी कहा जाता था। ये तीन प्रमुख प्रेसिडेंसियाँ थीं उस समय की, बंगाल, मद्रास और मुंबई, जिसका शासन गवर्नर के पास होता था। सत्रह सौ बासठ में एक नई न्याय व्यवस्था स्थापित की गई थी जिसकी जिसमें यह प्रावधान किया गया था कि हर ज़िले में दो अदालतें होंगी, फौजदारी और दीवानी। उसके बाद हमने ये देखा कि अब जो ये उसके समय यह समस्या थी कि किस प्रकार के शासन का यहाँ पे, किस प्रकार के कानूनों का यहाँ पे प्रयोग किया जाएगा। भारतीय ज़िले में कलेक्टर का बहुत बड़ा ओहदा होता था। फिर हमने यह देखा कि उसका काम लगान, कर इकट्ठा करना और न्यायाधीशों, पुलिस अधिकारियों और दरोगों की सहायता से ज़िले में कानून व्यवस्था को नियंत्रित करना था। फिर हम देखते हैं कि कंपनी की जो फौज थी उसमें भारत कंपनी के साथ भारत में सत्ता और सुधार के विचार आए तो उसकी असली ताकत जो थी वो सैनिक सैनिक ताकत थी। यहाँ पे फौजों को प्रशिक्षित किया गया। उन्नीसवीं शताब्दी की शुरुआत में अंग्रेजों ने एक तरीके से समरूप सैनिक विकसित करने लगे थे। उनको यूरोपीय तरीके से परीक्षण दिया गया, उनको अभ्यास, अनुशासन सिखाया गया। उसके बाद उन्होंने इन अपनी सेना के लिए सिपाही, जिसको आर्मी कहते थे, उस शब्द का प्रयोग करना प्रारंभ किया था। फिर हम देखते हैं कंपनी के निष्कर्ष, कंपनी के जो इस प्रकार की जो सेना का जो उदय हुआ था उससे सिपाहियों पे बहुत प्रकार का प्रभाव पड़ रहा था। कंपनी सिपाही अपने जीवन में बहुत, अपने जीवन में अपनी पहचान के लिए बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा परेशान रहते थे। इसके बारे में हम अपने आगे पढ़ेंगे। ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी के साथ बढ़ते बढ़ते वह एक भौगोलिक उपनिवेशिक शक्ति बन गई थी। उन्नीसवीं शताब्दी की शुरुआत में यह प्रक्रिया जब शुरू हुई तब भारतीय उपमहाद्वीप के तिरसठ प्रतिशत भूभाग और अड़सठ प्रतिशत आबादी पर कंपनी का सीधा शासन प्रारंभ हो चुका था। देश के शेष भूभाग पर कंपनी का अप्रत्यक्ष रूप था। हर प्रकार से व्यवहारिक स्तर और ईस्ट इंडिया कंपनी भारत को पूरे नियंत्रण में ले चुकी थी। आइए बढ़ते हैं आज के प्रश्न की तरफ। आज का प्रश्न है था कि सर्वोच्चता की नीति किसने शुरू की थी, तो इसका उत्तर है लॉर्ड हेस्टिंग्स। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और फ्री पीडीएफ के लिए हमारे Telegram Group को ज्वाइन करें। Thank you so much.